गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ONO Study प्लेटफॉर्म पर, जहां पर एक बार मैं फिर आपके साथ हूं करंट अफेयर की क्लास में, जहां हम डिस्कस करेंगे देश और विदेश के विभिन्न मुद्दों को और उसके बारे में जानेंगे। जहां पर ज़रूरत पड़ेगी जिन क्वेश्चंस में, वहां मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन भी करूंगा। तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की क्लास। आज की क्लास में हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिन्हें हम एक्सप्लेनेशन के साथ कवर करेंगे। कोशिश करेंगे कि कुछ ना छूटे हमारे हाथों से। तो हमारा आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने 2050 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का के लिए सैद्धांतिक समर्थन दिया है? ऑप्शन ए है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन बी चीन, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन डी ब्रिटेन। हमारे पास चार ऑप्शन हैं, तो इसके लिए हम देखेंगे कि इसमें किस किस चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। तो सबसे पहले किस देश ने 2050 तक, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि 2050 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है। 2050 तक net zero net zero carbon उत्सर्जन का लक्ष्य रखा गया है और इस देश ने सैद्धांतिक समर्थन दिया है। किस चीज़ के लिए? नेट जीरो के लिए। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने ये कहा है कि वो 2050 तक अपने देश से उत्सर्जित होने वाले कार्बन की कटौती कर कर उसे शून्य के स्तर पर ले आएगा। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये नेट जीरो का अर्थ क्या होता है, नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का मतलब क्या होगा। तो नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का मतलब ये होता है कि कार्बन हम जितना आ, हमारे देश में जितना भी कार्बन उत्सर्जन हो रहा है उसे धीरे धीरे करके शून्य स्तर पर लाना। शून्य स्तर पर लाने का ये मतलब नहीं है कि हम कार्बन को बिल्कुल सही निकालना बंद कर दें, वो तो हम किसी हालत में नहीं हो सकता है हमारे समय में। हाँ, कार्बन कहीं ना कहीं से निकला निकलेगा ही निकलेगा। तो हमारी कोशिश ये होगी इस नेट जीरो के उत्सर्जन को प्राप्त करने के लिए कि हम जितना कार्बन निकालें उन्हें हम उत, हम उतना ही वातावरण से सोख सकें। तो इसके लिए हम क्या कर सकते होंगे कि हम विभिन्न मैं हम कई सारे पेड़ लगाएंगे, कई तकनीकों का यूज़ करेंगे जो कम से कम कार्बन का उत्सर्जन करती हों। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि नेट ज़ीरो का मतलब क्या होता है। नेट ज़ीरो का मतलब कि कार्बन के स्तर को शून्य करना, मतलब हम अपने आंतरिक वातावरण में कितना कार्बन का उत्सर्जन करते हैं और उतना ही बाह्य वातावरण में है, अगर वो दोनों इक्वल हो जाता है तो ये होगा नेट ज़ीरो कार्बन उत्सर्जन। और जो चीज़ें कार्बन निकालती हैं उन्हें सामान्य करने के लिए, कार्बन सोखने के लिए तकनीकों का आविष्कार करना, पेड़ पौधे लगाना, इससे होगा हमारा नेट ज़ीरो कार्बन उत्सर्जन। और फिर ऐसी इकोनॉमी बनाना जिससे कि कार्बन उत्सर्जन कम से कम हो, ये हमारा इस नेट ज़ीरो का लक्ष्य होगा। और हाल ही में अब आपको बता चुका हूँ कि ऑस्ट्रेलिया ने 2050 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है। तो समझ में आ गया होगा आप सभी को। हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रही ये नई औद्योगिक क्रांति पर, नई औद्योगिक क्रांति पर साझेदारी, पार्ट, पार्ट एनआईआर का संबंध किस संस्था से जुड़ा हुआ है? तो पार्ट एनआईआर का मतलब partnership, partnership on new industrial relation, partnership on new industrial relation, तो इसका मतलब है नई औद्योगिक क्रांति पर साझेदारी। तो ये समझौता हुआ है और किस संस्था से जुड़ा हुआ है? ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि मतलब जो भी समझौते हुए होते हैं किसी न किसी संस्था से जुड़े हुए होते हैं, और विभिन्न one day, one day exam में अक्सर ये पूछ लिए जाते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन। तो ये सब ऑप्शन ए इसमें दिया हुआ है, हम देखेंगे ब्रिक्स, OECD, G twenty और ओपेक। तो इसका सही ऑप्शन होगा, इसका सही आंसर होगा ब्रिक्स। ब्रिक्स के बाद हाल ही में देखो, भारत ने हाल ही में संचार ब्रिक्स देशों के संचार मंत्रियों की सातवीं बैठक की, जहां पर हमने <clears throat> औद्योगिक क्रांति पर साझेदारी के लिए एक समझौता किया है और इसमें पार्ट वही partnership on new industrial relation पर बात की गई। और इसमें यह कहा गया कि इसमें कुछ बिंदुओं पर कुछ पॉइंट थे जहां पर फोकस किया गया, जिसमें जैसे कि डिजिटलाइजेशन का पॉइंट कि हर व्यक्ति को डिजिटल करना, डिजिटलाइजेशन का पॉइंट था यहाँ पर, इनोवेशन का पॉइंट कि हम कितना इनोवेशन कर पाते हैं, इंडस्ट्रियल रिलेशन क्योंकि इनोवेशन भी इंडस्ट्रियल रिलेशन से ही जुड़ा हुआ है, इनोवेशन का पॉइंट है, इंक्लूसिवनेस मतलब समावेशी, हम कितना समावेशी हो पाते हैं, इंक्लूसिवनेस हम कितना समावेशी हो पा रहे हैं, हम कितना इनोवेशन कर पा रहे हैं, हम कितना औद्योगिकरण की तरफ जा रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन कि हमारी इंडस्ट्री कितना बढ़ रही है इस समझौते से, हमें, हमें इस सब पे फोकस करना होगा। इंडस्ट्रियलाइजेशन, हम कितना इनोवेटिव हो पा रहे हैं, कितना हमारे औद्योगिकरण हो रहा है, हम कितने समावेशी हो पा रहे हैं, हमें इन सब पॉइंट पर ध्यान देंगे इसमें। और साथ ही साथ सूचना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 4.0 की तरफ भी हम बढ़ रहे हैं, तो हमें उस पर ध्यान, हमने उस पर ध्यान देते हुए औद्योगिक क्रांति के लिए साझेदारी की हुई है ब्रिक्स के साथ। तो अब यहाँ पर हम तो जान चुके हैं कि इस चीज़ के बारे में ब्रिक्स के साथ समझौता हुआ है। थोड़ा सा ब्रिक्स के बारे में जान लेते हैं कि ब्रिक्स क्या है। ब्रिक्स एक संस्था है दोस्तों, आपको इसके शॉर्ट फॉर्म से मैं आपको दिखाता हूँ कि ब्रिक्स में क्या है। एक संस्था है जिसमें पांच देश शामिल है, B R I C S. B से ब्राजील, बी से ब्राजील, रूस, आई से भारत, सी से चीन और एस से दक्षिण अफ्रीका। तो ये पाँच देशों की एक संस्था है जिसे इन पाँच देशों ने मिलकर बनाया है, और मिलकर बनाया है तो अपने विकास के लिए बनाया है, और विकास के लिए बनाया है तो इन लोगों, इन पाँच देशों ने मिलकर अपने लिए एक संस्था, एक अन्य संस्था के लिए एक अन्य संस्था का निर्माण किया है जिसे हम जानते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक या फिर ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, जिसे इसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है, ब्रिक्स बैंक। और मैं आपको बता दूँ कि ब्रिक्स की स्थापना हुई थी, ये सन 2006 में बना हुआ था। सन 2006 में बना था। इसमें पांच, तब इसमें चार देश शामिल थे, ब्राजील, रूस, भारत और चीन। सन 2010 में साउथ अफ्रीका को शामिल किया गया। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि ब्रिक्स में पहले जब ये ब्रिक्स का गठन हुआ था तो उस समय इसमें चार देश शामिल थे, ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन सन 2006 में। लेकिन दक्षिण अफ्रीका को सन 2010 में शामिल किया गया। और ये अक्सर एग्जाम परीक्षाओं में पूछा गया है, पहले की परीक्षाओं में ये पूछा जा चुका है, आगे भी पूछा जा सकता है। तो इस बात का आप ध्यान रखिए कि सन 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक्स में जोड़ा गया। ब्रिक्स के लिए, ब्रिक्स के देशों ने मिलकर अपना खुद का एक बैंक बनाया है जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक या ब्रिक्स बैंक का नाम भी दिया जाता है। और ब्रिक्स के बारे में आप थोड़ी जानकारी और रखिएगा तो अच्छा होगा। ब्रिक्स जो है दुनिया की 42% आबादी, विश्व की 42%, विश्व की 42% आबादी ब्रिक्स देशों में निवास करती है। विश्व की जीडीपी का दुनिया भर में जितनी कमाई होती है उसका 24%, उसका 24% ब्रिक्स देशों से मिलता है। 30% जमीन ब्रिक्स देशों के पास है। तो सोचिए अपने आप में ये कितनी बड़ी संस्था है। 30% भूमि ब्रिक्स देशों के पास है, मतलब 30% भूमि पूरे दुनिया में ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के पास है। बयालीस प्रतिशत की आबादी ये लोग रखते हैं, मतलब दुनिया में लगभग आधी से ज़्यादा आबादी इन देशों में निवास करती है। ठीक है, सो हाल ही में और थोड़ी सी जानकारी रखना चाहूँ, देना चाहूँगा इस, इसके बारे में, ब्रिक्स बारे में। हाल ही में ब्रिक्स का तेरहवां सम्मेलन हुआ था, ब्रिक्स देशों का तेरहवां सम्मेलन हुआ था, वर्चुअल सम्मेलन। ब्रिक्स देशों का तेरहवां तेरहवां वर्चुअल सम्मेलन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? जिसकी अध्यक्षता हमारे पीएम नरेंद्र मोदी ने की थी, नरेंद्र मोदी जी ने, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। तो तेरहवें सम्मेलन, तेरहवां वर्चुअल सम्मेलन हुआ, उसकी अध्यक्षता पीएम नरेंद्र मोदी ने की। और इसकी थीम से क्वेश्चन पूछ सकता है कि ब्रिक्स देशों के तेरहवें सम्मेलन, तेरहवें वर्चुअल सम्मेलन की थीम क्या रही थी। तो थीम, थीम मैंने कल भी आपसे बताया था कि थीम किसी भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है और विभिन्न एग्जामों में ये पूछी जाती रही है। तो अगर मैं थीम की बात करूं तो थीम का, इसकी थीम थी ब्रिक्स एट द रेट फिफ्टीन निरंतरता, निरंतरता समेकन और आम सहमति हेतु ब्रिक्स के बीच सहयोग। तो आप सब इतना ध्यान में रखेंगे। इसकी थीम थी ब्रिक्स एट द रेट पंद्रह निरंतरता समेकन और आम सहमति हेतु ब्रिक्स के बीच सहयोग। तो हमारा ये क्वेश्चन पूरा होता है। एक बार मैं थोड़ा ये लेंदी था तो मैं इसे फिर से रिवाइज कर देता हूँ ताकि आपको ये पूरी तरह से समझ में आ सके। तो हाल ही में खबरों में रही नई औद्योगिक क्रांति पर साझेदारी पार्ट एनआईआर का संबंध किस संस्था से जुड़ा हुआ था? आप अगर ये शब्द नहीं याद होता है नई औद्योगिक क्रांति पर साझेदारी, तो आप इसका शॉर्ट फॉर्म पार्ट एनआईआर याद कर सकते हैं, partnership on new industrial relation, क्योंकि हो सकता है कि एग्जाम में पार्ट एनआईआर दे के पूछ ले और पूछ ले कि इसका संबंध किस संस्था से दिया हुआ है, तो आप इसे भी याद रखिएगा, पार्ट एनआईआर ध्यान में रखिएगा, आपको जरूर से कहीं ना कहीं मिल सकता है ये। तो पार्ट एनआईआर का संबंध किस संस्था से जुड़ा हुआ है? तो ये ब्रिक्स संस्था से जुड़ा हुआ है। और ये पार्ट एनआईआर का मतलब क्या है कि इंडस्ट्री में इनोवे, हम आने वाली औद्योगिक क्रांति 4.0 में इन इंडस्ट्रियलाइजेशन, औद्योगिकरण, समावेशन, समा, समावेशन कितना हो पाएगा, डिजिटलाइजेशन कितना हो पाएगा, इन सभी चीज़ों पे हमें ध्यान देना है। हमने ब्रिक्स के बारे में बात की थी कि ब्रिक्स का जो गठन हुआ, ब्रिक्स का जो गठन हुआ था यहाँ 2006 में हुआ था, जिसमें चार देश पहले से शामिल थे, ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन। और फिर साउथ अफ्रीका जो हुआ था सन 2010 में साउथ अफ्रीका इसमें जुड़ा हुआ था। ब्रिक्स देशों के पास अपना एक खुद का बैंक है जिसे न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी या ब्रिक्स बैंक बोलते हैं।
इसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता है। और इसका हाल ही में तेरहवां वर्चुअल सम्मेलन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता पीएम नरेंद्र मोदी ने की थी और इसकी थीम थी ब्रिक्स एट द रेट पंद्रह, निरंतरता, समेकन और आम सहमति हेतु ब्रिक्स के बीच सहयोग। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा और हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा अगला प्रश्न है, ये वन लाइनर प्रश्न है लेकिन इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा, थोड़ी सी कहानी भी है इसमें। हाल ही में चर्चा में रहा केलनिया राजा महाविहार कहाँ स्थित है? केलनिया राजा महाविहार कहाँ स्थित है? Option A Sri Lanka, option B Nepal, option C Bhutan, option D Myanmar. तो महाविहार से आपको समझ में आ गया होगा कि ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, क्योंकि बौद्ध धर्म में विहारों की अलग ही एक महत्ता होती थी, जहां पर पूजा अर्चना या फिर निवास स्थान के लिए इनका प्रयोग किया जाता था। खासकर विहार का उपयोग निवास स्थान के लिए किया जाता था। बुद्ध जहाँ पर रुकते थे तो चार महीने के लिए वहाँ पे वो विहार रहता था उनका। तो श्रीलंका, नेपाल, भूटान, म्यांमार, तो इसका सही उत्तर है श्रीलंका। देखिए हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी थे, हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पर कुशीनगर एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। कुशीनगर एयरपोर्ट का उद्घाटन किया। तो यहाँ पर श्रीलंका से आए हुए दो बौद्ध भिक्षु थे, दो बौद्ध भिक्षु थे, दो बौद्ध भिक्षु थे। तो इन बौद्ध भिक्षुओं ने हमें एक पेंटिंग भेंट की, जिसे केलनिया राजा महाविहार पार्क में वो पेंटिंग लगी हुई थी। एक पेंटिंग भेंट की, उस पेंटिंग में बना क्या था? उस पेंटिंग में सम्राट अशोक का बेटा लोगों को समझाते हुए, बौद्ध धर्म की शिक्षाएं देते हुए चित्रित किया गया था। तो उस पेंटिंग को जो बनाया था वो राजा महाविहार केलनिया राजा थे, तो उन्हीं के नाम पर उस पेंटिंग को केलनिया राजा ने बनाया था। ये श्रीलंकाई थे, श्रीलंकाई पेंटर थे केलनिया राजा, इन्होंने बनाया था। और ये पेंटिंग केलनिया राजा महाविहार में थी, तो वो पेंटिंग इन्होंने भेंट की है कुशीनगर में, तो इसलिए ये पेंटिंग चर्चा में है। हो सकता है आपसे एग्जाम में ये पूछ ले कि केलनिया राजा महाविहार कहाँ स्थित है, तो ये महाविहार श्रीलंका में स्थित है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि महाविहार हमारे ऐसे विहार हमारे भारत में भी हैं, बौद्ध धर्म के अनेक तीर्थ स्थल हैं, तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा इसमें नेपाल, भूटान या म्यांमार मार दें। नेपाल में भी हो सकता है, भूटान में भी हो सकता है, इसलिए इसमें कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। आपको क्लियर है कि ये श्रीलंका में है केलनिया राजा महाविहार। हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहे द ईट राइट मूवमेंट, ये याद ध्यान में रखिए, द ईट राइट मूवमेंट नामक कार्यक्रम किसने प्रारंभ किया? ईट राइट मूवमेंट मतलब सही खाने का अभियान। आप क्या खा रहे हैं, सही खा रहे हैं या गलत खा रहे हैं, ये आप कमेंट में बताइएगा। ईट राइट मूवमेंट नामक कार्यक्रम किसने प्रारंभ किया? पहला ऑप्शन है भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण मतलब F S S A I, option B NITI Aayog, option C विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, ऑप्शन सी खाद्य प्रसंस्करण एवं उद्योग मंत्रालय। तो इतने सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। सही खाने का अभियान, और ये हमारे आज की जीवन शैली में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम क्या सही खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, ये हमें जानना चाहिए। चाहे हम वो घर के अंदर खाएं या फिर बाहर खाएं, हमें अपने स्वास्थ्य के बारे में, स्वास्थ्य को लेकर जागरूक होना चाहिए और हम क्या खा रहे हैं, कहाँ से ला रहे हैं, कैसे ला रहे हैं, इसकी जानकारी हमें होनी चाहिए। तो हाल ही में F S S A I भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण, इसका सही उत्तर होगा। F S S A I ने एक अभियान चलाया है the eat right movement. Eat right movement में हमें ये, जैसे कि हम, मैं एक एग्जांपल से आपको समझाना चाहूँगा कि आप हम जैसे होटल जाते हैं, होटल में हमें जो मेन्यू कार्ड मिलता है तो उस मेन्यू कार्ड में हमें केवल रेट लिखे रहते हैं कि मतलब सैंडविच का इतना रेट होगा, पिज़्ज़ा का इतना रेट होगा, दाल का सौ रुपये होगा, चप रोटी का दस रुपये होगा। तो उसमें केवल रेट लिखा रहता है और हमें ये भी नहीं पता होता कि अगर मान लीजिए हम एक सौ ग्राम की दाल मंगा रहे हैं या फिर बटर पनीर मंगा रहे हैं तो उसमें कितना कार्बोहाइड्रेट है, उसमें कितना पनीर है, कितना तेल डला हुआ है, इसकी मात्रा नहीं लिखी होती है। तो F S S C I ने ये ज़रूरी कर दिया है सबको इसी जनवरी से, जनवरी देखिए 2022 से, लगभग 2022 से ये शुरू हो जाएगा। इसमें ये कह दिया है कि सभी के सभी जितने भी होटल और रेस्टोरेंट होंगे उनके मेन्यू कार्ड में अगर यहाँ पर लिखा है, उनके मेन्यू में अगर दाल है किसी भी तरह की, तो उसमें कितनी कैलोरी है ये उन्हें लिखनी पड़ेगी, ताकि लोगों को पता हो सके कि दाल में कितनी कैलोरी है। एक कटोरी दाल में मान लीजिए वो कटोरी 100 ग्राम की है तो उस 100 ग्राम में दाल कितने ग्राम है, तो उसके ग्राम को भी लिखना होगा, कैलोरी लिखनी होगी, ग्राम लिखना होगा, उसमें वसा की मात्रा कितनी है, उसमें ट्रांस वसा की मात्रा कितनी है, ये सारी चीज़ें, उसमें शुगर की मात्रा कितनी होगी, ताकि एक बार खाने वाले को लगे कि हम इतनी सारी चीज़ें अपने अंदर ले रहे हैं, तो वो एक बार को देख कर सही चीज़ों की तरफ खाने के लिए बढ़ेगा और अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होगा। इसलिए F S S A I ने ऐसा कदम उठाया। और F S S A I ने हाल ही में एक परिवर्तन करते हुए ये कहा था कि नमक और चीनी और तेल, ये तीन चीज़ें, नमक, चीनी और तेल। नमक और चीनी और तेल, हम भारतीयों को नमक, चीनी और तेल खाने की बहुत आदत है कि हमारे हर व्यंजन में इन तीनों की मात्रा बढ़ के ही डाली, बढ़ा के ही डाली जाती है और अक्सर चीनी की तो खासतौर, क्योंकि खाने के बाद मीठा हमारे क्या कंपलसरी हो जाता है कुछ जगहों पर। तो नमक, चीनी और तेल की मात्रा को अगले तीन सालों में, नेक्स्ट थ्री ईयर, अगले तीन वर्षों में नमक, चीनी और तेल की मात्रा को तीस प्रतिशत से कम करना, तीस प्रतिशत तक कम करना, कि नमक, चीनी और तेल की मात्रा को अगले तीस प्रतिशत तक कम कर देना है हमारे खाने से। ये है एफ एस एस ए आई का मतलब लक्ष्य इन्होंने रखा है कि हम भारत, हमारी थाली से इतनी चीज़ें कम हो सके ताकि हम अपने स्वास्थ्य को लेकर जागरूक रहें और हेल्दी रहें। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। द ईट राइट मूवमेंट नामक का अभियान F S S A I ने प्रारंभ किया, जिसमें हमें ये पता, हमें ये पता चलेगा कि किसी भी होटल के मेन्यू में हम क्या खा रहे हैं और क्या नहीं खा रहे हैं, और नमक, चीनी और तेल की मात्रा को अगले तीन सालों में तीस प्रतिशत तक की कमी करना है। तो उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा और आप अपने इसे लाइफ में भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगले साल से जब आप भी जाइएगा तो आप ज़रूर कहिएगा कि मुझे आ, मैं क्या खा रहा हूँ उसकी मुझे जानकारी होनी चाहिए। रेस्टोरेंट वालों को आप बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, National Bank for Financing Infrastructure and Development का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया? National Bank for Financing Infrastructure and Development का चेयरमैन। ऐसे नियुक्तियों से क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसका गठन अभी हाल ही में किया गया है। आ, इसका National Bank for Financing Infrastructure N B F I, N B F I D, N B F I D का गठन हाल ही में एक विधेयक ला करके किया गया था, तो इसके बारे में आप ध्यान रखिएगा। और ये N B F I D लाया किस लिए गया था, मैं ये आपको बता दूं पहले। N B F I D लाया गया था बुनियादी ढांचा और विकास के लिए, मतलब जो भी हमारे यहाँ बेसिक इंफ्रा, बेसिक सुविधाएं होती है, जैसे सड़क हो गया, मतलब कहीं पर अच्छे पार्क बनाना है या फिर कहीं रहने के लिए आवास बनाने हैं, ये हमारी बुनियादी आवश्यकताएं होती है। तो आप ऐसे समझिए कि बुनियादी आवश्यकताओं में हमारे लिए खा मतलब सड़क की व्यवस्था हो जाए, पार्क की व्यवस्था हो जाए, अच्छे रहने की व्यवस्था हो जाए, अच्छा हमारा मतलब परिवेश हो, हमारा पर्यावरण अच्छा हो जाए, तो ये बुनियादी आवश्यकताओं में आता है। हमारे पास आसान तरीके से बैंकों में पहुंच हो जाए, तो ये सारी की सारी चीज़ें बुनियादी आवश्यकता हैं। तो बुनियादी आवश्यकताएं और उसके लिए जो भी ढांचा खड़ा करना हो, मतलब अवसंरचना बनानी हो, तो उनके उन्हें ये पैसा देता है ये संस्थान। आप इस तरीके से समझ लीजिए उनकी फंडिंग करता है, मतलब बैंकों को, और इसके साथ इसके इस संस्था के साथ आरबीआई भी जुड़ा हुआ है, केंद्र सेंट्रल गवर्नमेंट जुड़ी हुई है, केंद्र सरकार, कई सारी संस्थाएँ इसके साथ जुड़ी हैं, केंद्र सरकार जुड़ी है और कई सारी हाँ डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन, विकास वित्त संस्थान जुड़े हुए हैं। इसके साथ कई सारी बीमा कंपनियाँ जुड़ी हुई हैं। तो ये कई सारी संस्थाओं से मिलकर बना है। N B F I D, National Bank for Financing Infrastructure and Development. और ये क्या करता है, ये विकास एवं अवसंरचना की जो भी अवसंरचना के लिए वित्त प्रदान करता है, उन्हें फंडिंग करता रहता है कि वो संरचनाएँ, वो जो भी काम हो रहा है वो रुके नहीं। तो हाल ही में इसके एक नए चेयर, इसके नए चेयरमैन की नियुक्ति हुई है। नए क्या, ये पहले चेयरमैन होंगे इसके, ये पहले चेयरमैन हैं। तो ऑप्शन ए है K V Kamath, option B Vivek Debroy, option C Arvind Panagariya, option D Rakesh Mohan. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए के वी कामत। हाल ही में सरकार ने के वी कामत की अध्यक्षता में के वी कामत को National Bank for Finance Infrastructure and Development bank development का चेयरमैन नियुक्त किया है। और इसका अभी जब विधेयक लाके बनाया गया था तो इसकी बीस हज़ार करोड़ की लागत से बीस हज़ार करोड़ की लागत से इसका गठन किया गया था। बीस हज़ार करोड़ इसे दिए गए थे, इसको गठित करते समय बीस हज़ार करोड़ लगाए गए थे। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आप इसे याद रखिएगा कि National Bank for Financing Infrastructure and Development का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है, के वी कामत को। ठीक है, हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं और हमारा अगला प्रश्न आता है, हाल ही में किस देश ने एक्स जेंडर विकल्प के साथ, एक्स जेंडर विकल्प के साथ पहला पासपोर्ट जारी किया? ये एक पहला ऐसा देश है जिसने एक्स जेंडर विकल्प के साथ, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, कनाडा। तो इसका सही उत्तर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका। देखिए यहाँ पे एक्स जेंडर का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। हमारे समाज में, हमारे आप कहीं पे भी सोसाइटी में हो या फिर आप कहीं फॉर्म फिल, इजी तरीके से आप समझिए, आप कहीं एक फॉर्म फिल करने जाते हैं, फॉर्म फिल करते समय आपसे दो चीज़ें पूछी जाती हैं, ये कंपलसरी होती हैं कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। ठीक है, दो चीज़ें यहाँ पर पूछी गई ऑप्शन से कि आप मेल हैं आपके नाम के आधार पर या फिर आप फीमेल हैं। वहीं पर हमारे समाज में कुछ ऐसे भी हैं जो जिनका लिंग निर्धारण कर पाना आसान नहीं होता है, जिनका शा-, जो शारीरिक तौर पर हो सकता है कि एक पुरुष हो, परंतु आंतरिक तौर पर और मानसिक तौर पर वो एक महिला के तौर पर है, या फिर आंतरिक तौर पर वो एक महिला है बट बाहरी तौर पर एक पुरुष है। दोनों बातें एक ही हो गई कि मतलब दोनों में से कुछ भी है, वो ना तो अपने आप को वो व्यक्ति ना तो अपने आप को मेल कह पा रहा है ना तो फीमेल कह पा रहा है।
ठीक है, तो उनके लिए समाज में कोई बहुत, समाज में वो उनका स्थान बहुत ही निम्न हो चुका है, मतलब निम्न रहा है शुरुआत से ही, और हमने उन्हें सही जगह पर कभी नहीं रखा। तो अब समय आ गया है कि हम उनके लिए कुछ आगे बढ़कर करें, जिन्हें आप स्थानीय भाषा में जिसे हम लोग किन्नर, किन्नर कहते हैं, इनके लिए एक समुदाय है। समुदाय क्या एक शब्द का यूज़ किया जाता है, L G B T Q, L G B T Q community ये बोली जाती है। तो इस समुदाय के उत्थान के लिए भाई अगर वो व्यक्ति ना तो मेल को बता, अपने आप को ना मेल बता पा रहा है ना फीमेल बता पा रहा है, तो किसी फॉर्म में और किसी, आ, किसी पर्टिकुलर जगह पे अपने आप को क्या प्रदर्शित करेगा, उसके पास तो अपने आप को बताने के लिए कुछ है भी नहीं। तो इसके लिए अमेरिकी सरकार ने एक्स जेंडर विकल्प दिया है। तो इन L G B T Q community को एक्स जेंडर नाम से एक ऑप्शन दे दिया, एक्स जेंडर, एक्स जेंडर इन्हें दिया है संयुक्त राज्य अमेरिका ने नाम। तो एल जी बी टी का मतलब लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर। तो ये जो कम्युनिटी है इन्हें बहुत ही मतलब हेय दृष्टि से देखा जाता है, जो कि हमारे समाज की एक निंदनीय कृत्य है, हमारे समाज का एक निंदनीय कृत्य है। हम इन्हें भी उतना ही सम्मान और उतने ही इज्जत के साथ जीने का अधिकार है जितना एक सामान्य व्यक्ति को होता है। तो इसके लिए हमारे यहाँ भी प्रयास जारी हैं L G B T Q community के लिए, और हालांकि प्रयास होते दिख रहे हैं विश्व स्तर पर। एक्स जेंडर विकल्प के साथ पहला पासपोर्ट जारी किया गया कि अब पासपोर्ट पर मेल फीमेल के साथ साथ एक्स जेंडर लिखा हुआ आएगा। तीन ऑप्शन दिए जाएंगे वहाँ पे पासपोर्ट पर, पासपोर्ट पर तीन ऑप्शन दिए जाएंगे, मेल, फीमेल और एक्स। तो जो मेल है वो मेल रहेगा, फीमेल फीमेल, और जो ट्रांसजेंडर व्यक्ति हैं वो अपना एक्स पर क्लिक, एक्स पर बता सकते हैं कि हाँ मैं ट्रांसजेंडर हूँ, वहाँ छुपाने वाली कोई बात नहीं होगी उनकी। तो ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। और वो को-, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा सुधार है, मतलब सुधार है, ये काफ़ी अच्छा सुधार है, यही कहा जाए, बड़ा सुधार भी है और अच्छा सुधार भी। इसलिए आप इस प्रश्न को जरूर से ध्यान में रखिएगा कि एक्स जेंडर पासपोर्ट, पहला पासपोर्ट किस देश ने जारी किया, तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में चर्चा में रहा पेगासस स्पाईवेयर किस देश की साइबर सुरक्षा कंपनी ने बनाया है? पेगासस स्पाईवेयर हाल ही में यह अभी पिछले साल भी चर्चा में था, इस साल भी चर्चा में आया। इस स्पाईवेयर की वजह से कई देशों की सरकारों को मतलब डर लगने लगा था, कई देश को सरकारें कहने लगी थी कि ये जासूसी कराने के लिए लाया गया है। तो हम इसके बारे में अभी जानेंगे, तब तक ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए रूस, जापान, चीन, इजराइल। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, इजराइल। तो इजराइल की एक साइबर सुरक्षा कंपनी है एन उसने एक पेगासस नाम का स्पाईवेयर बनाया था जो कि व्हाट्सएप के माध्यम से आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाता था और आप क्या बात कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, ये आपको बिना पता चले ये सूचनाएँ सीधे के सीधे कंपनी को मिलती रहती थी और कंपनी वो ये कंपनी वो सारी सूचनाओं, उन सारी सूचनाओं को सरकार को उपलब्ध करा देती है। तो हाल ही में बहुत सारे लोगों को, भारत में भी आम जनता के लोग, आम जनता और उनके साथ साथ ही कई प्रतिष्ठित व्यक्तियों के डाटा लीक होने के साम, मामले सामने आए हैं। तो उसमें बाद में जांच करने पर पता चला कि ये कंपनी जो थी पेगासस स्पाईवेयर थी और इस पे आरोप ये लगे हैं कि इसने भारत सरकार के साथ समझौता, मतलब भारत सरकार ने इसे खरीदा था जासूसी कराने के लिए, लोगों की राय जानने के लिए। इसने कई देशों, इसमें कई साथ ही भारत ही नहीं कई देशों की सरकार, आ, सरकार को भी इस कंपनी ने ये सॉफ्टवेयर बेचा था जो लोगों के व्हाट्सएप के माध्यम से फ़ोन पर इंस्टॉल हो जाती थी। फ़ोन पर इंस्टॉल होने के बाद उनकी फ़ोन के सारे आंकड़े, वो क्या बात कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, बिना पता चले वो सीधे के सीधे कंपनी के पास पहुंचते थे। ठीक है, पेगासस स्पाईवेयर ये इजरायली कंपनी है। और आज के समय में ऐसे कल, कल के एक प्रश्न में मैंने बताया था कि data is the new oil, data एक नई करेंसी बनने वाली है। डेटा एक, जैसे आज के समय में तेल की इंपॉर्टेंस है, वैसे डेटा की भी इंपॉर्टेंस है। तो आज के समय में जिसके पास डेटा है वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी होगा। तो कंपनियां यही कर रही हैं। आप इस समय इजराइल के, इजराइल की इस कंपनी ने पेगासस स्पाईवेयर बनाया, उसने मुझसे बिना पूछे, मेरे बिना जानकारी के, मेरी निज, मेरी क्या प्राइवेसी वाली चीज़ें हैं, मैं क्या बात कर रहा हूँ, किससे बात कर रहा हूँ, ये सरकार को दे दिया। अब उस कंपनी को तो ये अधिकार नहीं है कि वो जा करके सीधे सरकार को मेरी जानकारी दे दे, तो ये मेरी निजता का उल्लंघन हो जाएगा, मेरी प्राइवेसी का, यहाँ पर मेरी प्राइवेसी नहीं रह जाएगी, प्राइवेसी खत्म हो जाएगी। और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है आर्टिकल 21। आर्टिकल 21 कहता है कि हर एक व्यक्ति को उसकी निजता का अधिकार है। आर्टिकल 21 कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को उसकी निजता का अधिकार है। मतलब अगर वो व्यक्ति चाहता है कि मैं, मेरा चैट मेरा कोई ना पढ़े, मेरा चैट कोई ना पढ़े, मेरी फ़ोटो कोई ना देखे, मैं, मैं कमरे में क्या कर रहा हूँ ये ना पता चले, तो ये उस व्यक्ति का अधिकार है। निजता का अधिकार दिया गया है, ये संवैधानिक अधिकार है, संविधान में हमारे लिखा है। मतलब संवैधानिक अधिकार तो है ही है, साथ ही साथ ये हमारा एक मूल अधिकार है, संविधान में है और मूल अधिकार भी है निजता का अधिकार हमारा। मूल अधिकार का मतलब ये हमारे से छीने नहीं जा सकते, हालांकि कम किए जा सकते हैं, बट किसी भी स्थिति में ये हमसे छीने नहीं जा सकते निजता का अधिकार। निजता का अधिकार एक ऐसा अधिकार है जो हमारे <clears throat> संवैधानिक अधिकार है, मूल अधिकार है, लेकिन इस पे कुछ, अ, मतलब जैसे कि अधिकार तो है लेकिन ये पूर्ण अधिकार नहीं है, इस पे कुछ प्रतिबंध भी लगाए जा सकते हैं कभी-कभी।
जैसे अगर राष्ट्रीय सुरक्षा की बात आ जाए कि एक व्यक्ति है और उसकी हरकतें कुछ ऐसी हैं कि उस पर पुलिस वालों को शक हो जाता है, तब फिर ये अधिकार उसका संवैधानिक दायरे में, ये अधिकार उसका निजता किसी मतलब जैसे मान लीजिए वो फ़ोन चला रहा है, अब पुलिस वालों को शक हुआ कि उसके फ़ोन में कुछ ऐसी जानकारी हो सकती है जो हमें कोई किसी प्रकार के हमले को रोकने में मदद कर सके, तो यहाँ पर उस व्यक्ति का निजता का अधिकार नहीं रह जाएगा। यहाँ पर संवैधानिक दायरे में उस पर प्रतिबंध लग चुका है और उसके फ़ोन की जांच की जा सकती है, वो उसने किससे बात की, किससे क्या कहा, किससे व्हाट्सएप चैट की, तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। बाकी संविधान के अनुच्छेद 21 की और निजता के अधिकार की बात हम फिर किसी पॉलिटी की क्लास में करेंगे। तब तक के लिए आप इतना इतना जानिए कि पेगासस स्पाईवेयर इजरायली कंपनी से था, जो क्या करती थी, व्हाट्सएप के माध्यम से जासूसी का काम कर रही थी और लोगों की निजता प्रभावित हो रही थी इस चीज़ से। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ आते हैं। राष्ट्रीय स्तर के जागरूकता कार्यक्रम, ये ध्यान रखिए, राष्ट्रीय स्तर के जागरूकता कार्यक्रम संभव 2021 का आयोजन किसके द्वारा कराया गया? ऑप्शन ए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय एमएसएमई, एमएसएमई मंत्रालय। ऑप्शन बी कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय। ऑप्शन सी महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। ऑप्शन सी स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय। तो इसका सही ऑप्शन होगा एमएसएमई। देखिए हाल ही में ये जो संभव 2021 है, हाल ही में एमएसएमई के 130 क्षेत्रीय कार्यालयों ने मिल करके विभिन्न मतलब अलग-अलग कॉलेज कॉलेज जो ये एमएसएमई है, एमएसएमई के क्षेत्रीय कार्यालय, क्षेत्रीय कार्यालय प्लस कॉलेज या आईटीआई जहां पर औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान दिया जाता है, क्षेत्रीय कार्यालय और आईटीआई मिलकर के लोगों को उद्यमिता के लिए प्रोत्साहित करते हैं। उद्यमिता के लिए कहते हैं कि भाई तुम काम करो, या फिर कोई जैसे किसी ने छोटा स्टार्टअप लगाया है, कोई छोटी फैक्ट्री बैठाना चाह रहा है, तो उसके लिए वो लोग उसके बढ़ावा देंगे। इसलिए ये संभव 2021 कार्यक्रम का आयोजन एमएसएमई ने कराया है। ऐसी चीज़ों को प्रोत्साहित करने से देश में हमारे नवाचार बढ़ेगा, मतलब इनोवेशन बढ़ेगा, और जो आत्मनिर्भर भारत का लक्ष्य है हम उसे प्राप्त कर सकेंगे। और साथ ही साथ इसमें छात्रों छात्रों को इस मंत्रालय की जो भी स्कीम होंगी, जो भी कॉलेज या आईटीआई में पढ़ रहे होंगे छात्र, उन्हें स्कीम के बारे में बताया जाएगा कि आ, मतलब वो जो भी काम करना चाह रहे हैं या फिर शुरू कर रहे हैं उससे संबंधित जो भी स्कीम है उसके बारे में उन्हें बताया जाएगा। तो एमएसएमई राष्ट्रीय स्तर के जागरूकता कार्यक्रम संभव 2021 का आयोजन एमएसएमई मंत्रालय के द्वारा किया गया। एमएसएमई इसमें क्या था, इस मतलब संभव कार्यक्रम को एमएसएमई के 130 क्षेत्रीय कार्यालय और विभिन्न कॉलेज और आईटीआई के साथ मिल करके उद्यमिता को प्रोत्साहित करने का कार्य उद्देश्य है। और इसमें किया क्या जाएगा कि कॉलेज और आईटीआई के छात्रों को जो भी वो स्टार्टअप या फिर मतलब जिस चीज़ के बारे में काम करना के लिए करने के लिए सोच रहे हैं उसके लिए स्कीम्स बताई जाएंगी ताकि उन्हें आसानी हो और उन स्कीम्स को इम्प्लीमेंट करके वो अपने उद्योग को या फिर अपनी इंडस्ट्री को बढ़ा सकें। ठीक है, तो ये उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। आप ये याद रखिएगा कि संभव 2021 का आयोजन किसने कराया था उद्यमिता के लिए? राष्ट्रीय लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय, एमएसएमई, एमएसएमई मंत्रालय। हमारा अगला प्रश्न, हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाह परिषद का पुनर्गठन किया गया है, इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। देखिए, आर्थिक सलाह परिषद जो होती है प्रधानमंत्री को आर्थिक मामलों पर सलाह देती है, तो ये ध्यान रखिएगा। आर्थिक सलाह परिषद का पुनर्गठन किया गया, ये पहले गठित थी, हालांकि फिर से गठित की गई है। इसके अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर विवेक देबराय को नियुक्त किया गया है। डॉक्टर विवेक देबराय, ये ऑप्शन याद रखिएगा, पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्टर विवेक देबराय आर्थिक सलाहकार, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद। आर्थिक सलाहकार परिषद क्या है? ये गैर संवैधानिक संस्था है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे नहीं है, इसे अलग से बनाया गया है। गैर संवैधानिक, गैर सांविधिक भी है, मतलब किसी एक्ट के तहत नहीं बनाया गया है। गैर संवैधानिक के साथ साथ ये गैर संवैधानिक है, ना तो किसी एक्ट से बनी है, ना तो किसी कॉन्स्टिट्यूशन से बनी है, बस ये स्वतंत्र निकाय है, ये अपने आप में स्वतंत्र है। ये काम क्या करती है? ये प्रधानमंत्री को डिफरेंट आर्थ मतलब अलग अलग इकोनॉमिक पर्पस के लिए, अलग अलग आर्थिक मुद्दों के लिए उन्हें सलाह देती है प्रधानमंत्री को। अब अभी शॉर्ट फॉर्म के लिए इतना समझ लीजिए कि विवेक देबराय की समिति में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाह परिषद का पुनर्गठन किया गया है। ठीक है, हम अपने अगले क्वेश्चन, हाँ, और थोड़ा सा ये ध्यान रखिएगा कि गैर संवैधानिक संस्था है, गैर सांविधिक संस्था है, स्वतंत्र संस्था है। हम अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आ, हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में देखिए पेगासस फिर से आ गया। हाल ही में पेगासस स्पाईवेयर के मामले में जांच के लिए विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया। इस समिति का नेतृत्व किसने किया है? तो पेगासस स्पाईवेयर, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जासूसी का काम कर रहा है हमारे देश में, किसकी मतलब नॉर्मल लोग, आम जनता की जासूसी हुई, नेताओं की जासूसी हुई, वो मामला गया हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में, तो वहाँ पर इसके लिए जांच समिति का गठन कर दिया गया कोर्ट ने यहाँ पर। तो ऑप्शन दिया हुआ justice R V Raveendran, justice U U Lalit, justice D Y Chandrachud.
जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े। तो यहाँ पे सही ऑप्शन है जस्टिस आर वी रविचंद्रन। ये हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश, भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं और इनकी अध्यक्षता में एक तीन सदस्यीय, उस कमेटी में तीन लोग होंगे इन्हें लेकर, तो तीन सदस्यीय समिति का गठन किया गया है इस पेगासस स्पाईवेयर मामले की जांच के लिए। ठीक है, इसके बारे में पहले भी चर्चा हो चुकी है पहले के प्रश्नों में कि ये इसराइल का सॉफ्टवेयर था। कर, करता क्या है, व्हाट्सएप के माध्यम से आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा और आपकी जासूसी करेगा, सूचनाएं सरकार तक पहुंचाएगा, सरकार को जिससे पता चल जाएगा कि कौन हमारे पक्ष में है कौन हमारे विपक्ष में है। इससे उन्हें अपने मतलब विरोधियों को हटाने में आसानी हो जाती है। एक तरीके से ऐसा समझ सकते हैं। पेगासस स्पाईवेयर किसने बनाया? इसराइल ने बनाया था। इसराइल की कंपनी, इसराइल की एक कंपनी है, उसका सॉफ्टवेयर है, इजरायली कंपनी का। और कमेटी के लिए नाम याद रखिएगा justice R V Ravichandran, R V Ravichandran की नियुक्ति की गई। हमारा अगला प्रश्न है, हाल में सारा सायरा क्रूज, सायरा क्यूज फोर ए नामक सैन्य संचार उपग्रह लॉन्च किया गया। ऐसे सैन्य उपग्रह, ऐसे मतलब नाम देकर के भी पूछ सकता है कि सायरा, सायरा क्यूज फोर ए हाल ही में चर्चा में था, ये है क्या? तो ये याद रखिएगा, ये एक सैन्य संचार उपग्रह, मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। सैन्य संचार उपग्रह, मिलिट्री कम्युनिकेशन सैटेलाइट किस देश ने लॉन्च किया है? इसके ऑप्शन देखते हैं। Option A France, Germany, Japan, Brazil. तो इसका सही ऑप्शन होगा, सही उत्तर होगा फ्रांस। फ्रांस ने हाल ही में सारा क्यूज फोर ए नामक सैन्य संचार उपग्रह लॉन्च किया और इसे लॉन्च किस जगह से किया था? फ्रेंच गुयाना। ये याद रखिएगा, यहां से भारत के भी कुछ सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं कभी-कभी। फ्रेंच गुयाना में एक जगह, फ्रेंच गुयाना का कौरू, कौरू प्रक्षेपण केंद्र, फ्रेंच गुयाना के कौरू प्रक्षेपण केंद्र से इसे लॉन्च किया गया सैन्य संचार उपग्रह साराक्यूज फोर ए, और इसे लॉन्च किया है फ्रांस ने। तो ध्यान रखिएगा, ये कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है, इसका नाम देकर के पूछा जा सकता है कि साराक्यूज फोर ए है क्या। तो ये सैन्य संचार उपग्रह है, किस देश ने लॉन्च किया? फ्रांस ने लॉन्च किया। कहाँ से लॉन्च किया? फ्रेंच गुयाना के कौरू प्रक्षेपण केंद्र से। और एक इंटरेस्टिंग बात ये बता दूं कि जो ये फ्रेंच गुयाना है, ये फ्रांस, फ्रांस किस जगह पे पड़ता है? फ्रांस पड़ता है यूरोप में, लेकिन ये फ्रेंच गुयाना ये फ्रांस का हिस्सा होते हुए भी ये यूरोप में नहीं है, ये पड़ता है फ्रेंच गुयाना दक्षिणी अमेरिका में। ये ध्यान रखिएगा आप सभी, ये एक अलग से फैक्ट था इसका कि फ्रेंच गुयाना फ्रांस का तो हिस्सा है, लेकिन ओ सॉरी ये दक्षिण अमेरिका में पड़ता है, दक्षिणी अमेरिका में है। ये फ्रांस का हिस्सा तो है लेकिन ये दक्षिणी अमेरिका में है। एक तरीके से ये कभी फ्रांस की कॉलोनी हुआ करता था जो आज तक आज़ाद नहीं हुआ है, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। फ्रांस की राजधानी के बारे में अगर बात करें तो फ्रांस, फ्रांस की राजधानी है पेरिस, और यहाँ पे मुद्रा कौन सी चलती है? मुद्रा चलती है यूरो, मुद्रा चलती है यूरो। ठीक है, समझ में आ गया होगा। और हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है 27 अक्टूबर 2021 को सोलहवें पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन ईस्ट एशिया समिट की मेजबानी किस देश की अध्यक्षता में की गई है? Option A Brunei, option B Vietnam, option C Cambodia, option D Laos. तो इसका सही ऑप्शन है ब्रुनोई। ठीक है, ऑप्शन, इसका सही ऑप्शन है ब्रुनोई। सोलहवें, ये याद रखिएगा कि ये जो ईस्ट एशिया समिट था ये सोलहवां ईस्ट एशिया समिट था। ये जरूरी है, कभी-कभी पूछ लेता है, डायरेक्ट पूछ लेगा कि आपसे कि ये जो हाल ही में ईस्ट एशिया समिट का कौन सा सत्र आयोजित किया गया, तो सोलहवां सत्र आयोजित किया गया। इसकी मेजबानी ये भी पूछ सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन है कि मेजबानी किसने की, मतलब किस देश, किस कंट्री ने इसको होस्ट किया, ब्रुनोई ने होस्ट किया है। अब थोड़ा सा ईस्ट एशिया समिट के बारे में हम जान लेते हैं। ईस्ट एशिया जो समिट है इसकी स्थापना जो हुई थी वो 2005 में हुई थी, मतलब 2005 में इसे बनाया गया था। स्थापना जो हुई थी वो 2005 में हुई थी और इसमें 10 आसियान देश, आसियान एक समूह है 10 देशों का, दक्षिण पूर्वी देशों का, ठीक है, 10 आसियान देश प्लस भारत, चीन, जापान, दक्षिण।